हेलो साथियों, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया Avadh University के बारे में, क्योंकि Avadh University की ओर से एक बड़ी अपडेट देखने को मिली है जो कि BSc AG, MSc AG, LLB, BBA, BCA, BPEd, MPEd इन सभी छात्रों के लिए है। तो अगर आप सभी इनमें से कोई भी कोर्स कर रहे हो तो आप सबके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। जो भी नोटिस बताई गई है इनमें से हम अ, सारी चीज़ों को यहाँ पर क्लियर करेंगे और आपको बता दें कि ये नोटिस आपके परीक्षा ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने से रिलेटेड है। तो चलिए देखते हैं कि इस नोटिस में क्या बताया गया है, क्या लास्ट डेट होगी, कब तक आप अपने इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है, तद्वारा सभी संबंधित को सूचित किया जाता है कि IT परिसर तथा महाविद्यालयों में संचालित बीबीए, बीसीए, BPEd, MPEd आवासीय परिसर और महाविद्यालय Bsc AG, MSc AG, LLB त्रिवर्षीय और पंचवर्षीय इन सभी पाठ्यक्रमों की सम सेमेस्टर यानी कि इवन सेमेस्टर या सेमेस्टर 2, 4, 6 इस तरीके से इन सभी सेमेस्टर परीक्षा 2023 हेतु ऑनलाइन परीक्षा आवेदन फॉर्म और परीक्षा शुल्क दिनांक 17 मई 2023 से लेकर के दिनांक 26 मई 2023 तक जमा किए जाएंगे। तो यहाँ पर ये आपको पता चल गया है कि जो भी इन सभी पाठ्यक्रमों के, अ, विद्यार्थी हैं उन सभी की सम सेमेस्टर या, अ, इवन सेमेस्टर परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन होना है, जो कि यहाँ पर 17 मई से ही स्टार्ट हो गया है और इसकी लास्ट डेट क्या होगी तो 26 मई 2023 इसकी लास्ट डेट होगी। आप अपने इस फॉर्म को 17 मई से ही भर सकते हो और ये फॉर्म जो है ये 26 मई तक भराया जाना है। तो ये आपको पता चल गया। आगे चीज़ें दी गई हैं जो भी, अ, महाविद्यालयों के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तत्संबंधी संस्थान विभाग महाविद्यालय से अपेक्षा की जाती है कि पूरित परीक्षा ऑनलाइन आवेदन पत्रों का दिनांक 27 मई 2023 तक वेरिफिकेशन करते हुए छात्र छात्राओं के परीक्षा फॉर्म ईडीपी सेल या सत्यापित आवेदन पत्रों से संबंधित छात्रों की सूची परीक्षा विभाग में 29 मई 2023 तक जमा करना सुनिश्चित करें। तो ये लाइन तो यहाँ पर महाविद्यालयों के लिए थी या संस्थान के लिए इम्पॉर्टेंट थी। आगे एक बात और दी गई है जो कि आप सबके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। लिखा है इस संबंध में यह भी अपेक्षा की जा रही है कि पूरित परीक्षा आवेदन पत्र का आप स्वयं ही सूक्ष्मता से निरीक्षण कर लें। अपने नाम और अपने पिता के नाम में त्रुटि होने पर संबंधित छात्र छात्राएं खुद ही जिम्मेदार होंगे, यानी कि आप जब इस फॉर्म को फिल करवाएंगे या फिर खुद भी कर सकते हैं तो उसमें कोई भी गलती नहीं होना चाहिए, खासकर आपके नाम और आपके पिता के नाम में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है, बहुत अच्छे से उसका निरीक्षण कर लेना है और बहुत ही क्लियर अपना फॉर्म फिल करना है। तो दोस्तों ये थी आज की एक लेटेस्ट अपडेट जो कि बीबीए, बीसीए, अ, बीएससी एजी और Msc AG और साथ में b.ped, MPEd या फिर LLB इन सभी छात्रों के लिए थी। तो आप सबको अगर ये वीडियो पसंद आई, अपडेट अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ।